तो ये कहेंगे कि आनंद बहुत आ रहा है, बहुत आनंद आ रहा है, तब से हम प्रसन्न हैं एकदम।
अच्छा।
ये ब्रीडिंग पे चले जाएंगे, सारा पैसा ब्रीड में लगना शुरू हो जाएगा, आपका दूध का पैसा आएगा नहीं, और जब पैसा नहीं आएगा तो काम करने में आनंद नहीं आएगा।
अच्छा, अच्छा। जी। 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 जी।
फिर आपको ये लगने लगेगा कि कहीं ना कहीं Dairy farm लगभग पंद्रह गुना हम बढ़े हैं दूध में और लगभग नौ गुना बढ़े हैं जानवर में।
हुआ। जी। जानवरों में। तो ये जी, जी।
जबकि शुरुआत आपको बता दें कहाँ से हुई थी।
जी, जी।
पहली गाय ने जब बच्चा दिया है, टीन टप्पर पे ध्यान नहीं देना चाहिए, सेट वेट के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए अगर कोई शुरुआत कर रहा है, ठीक है।
जी। जी, जी। हुँ, हुँ, हुँ।
आज भी हम बहुत ज़्यादा काम नहीं किए हैं टीन उन पे सेट पे।
जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
तीस परसेंट है, हमें घर भी चलाना है, इनको भी आगे बढ़ाना है। भाई अगर तीन साल में हम नौ गुना बढ़े हैं जानवर में और पंद्रह गुना बढ़े हैं दूध में, तो ऐसे ही तो बढ़े हैं। अगर हम टीन टप्पर में गए होते आज वहीं के वहीं रहे। आपको नौ महीने की थी जब इसने सीमेन लिया था, और उसके बाद ये उन्नीसवें महीने में इसने बच्चा दे दिया।
जी। अच्छा, अच्छा।
एक भाग आपका चोकर होना चाहिए, ठीक है।
अच्छा।
अब इसमें आप लगभग डेढ़ से दो परसेंट मिनरल मिला लीजिए, एक परसेंट नमक मिला लीजिए।
हाँ, हाँ। जी। जी।
एक समस्या देखिए, फीडिंग, ब्रीडिंग और मैनेजमेंट सब।
अच्छा, अच्छा।
अच्छा, हम कहेंगे सबसे पहले हमें भी सिखाया गया था एनडीआरआई में फीड, ब्रीड और मैनेजमेंट, लेकिन अब हमारा अनुभव कहता है कि पहले मैनेजमेंट।
जी, जी। जी। हाँ, हाँ। नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिंस और आप देख रहे हैं नई कृषि दर्पण यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों आज मैं आ चुका हूं प्रतापगढ़ के रानीगंज तहसील के अंदर खेमाईपुर गांव है और वहां पे मैं बता दूं 6 मई 2022 को सबसे पहले इस फार्म का वीडियो डला था और काफी छोटे स्तर पे ये फार्म था उस टाइम में, लेकिन आज ये 10 गुना दूध में और 9 गुना बोले तो पशु में ये डेवलप कर चुके हैं। विकास इसी को कहते हैं, कैसे डेवलप होना है Dairy farm में, कैसे विकास करना है, कैसे प्रॉफिट कमाना है, ये सारी की सारी चीज हम इस वीडियो में आज सीखने वाले हैं। गुरु मंत्र यानी कि कैसे Dairy farm में स्टडी, यानी कि एक कहावत इंग्लिश में कहा था slow and steady wins the race, यानी कि जो सतत प्रयत्नशील होता है, जो धीरे धीरे चलता है वहीं जाके जीतता है। जैसे कछुआ और खरगोश की आप लोगों ने कहानी भी सुनी होगी, तो उस तरीके की इस Dairy farm में काम हुआ और आज कुल मिलाकर के 18 से 20 पशु है। ब्रीडिंग पर भी कैसे काम करना है, ये सब चीज आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं। हमारे यहाँ के पशुपालक जो हैं उनके उनसे सीखने वाले हैं। तो आइए मैं उनसे बात करूंगा, पूरी की पूरी जानकारी लूंगा। उसके पहले मैं आप सभी से ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ में बेल आइकन का बटन को प्रेस कर लेंगे ताकि जब भी इस तरह का वीडियो बना तो आपको अपडेट जो मिलता रहे। तो आइए हम सर से बात करते हैं जानकारी। नमस्कार सर। आ, सर सबसे पहले आपका हमारे चैनल पे स्वागत है।
जी नमस्कार
आप अपना परिचय बता दीजिएगा सर, और ये फार्म आपका कहाँ पर ये बता दीजिएगा सर।
प्रिंस जी, आपका भी बहुत स्वागत है हमारे Dairy farm पे।
जी
और मेरा नाम देवेंद्र तिवारी, संस्कार Dairy farm खेमाईपुर और रानीगंज प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश।
जी। तो एक बार तो आपका वीडियो डल चुका है सर, 6 मई 2022 को हमारे चैनल पे आया था।
जी जी
जो उस समय आपका फार्म काफ़ी छोटे प्रारूप में था, सब्सक्राइबर भी कम थे।
जी जी बिल्कुल।
तो मैं फिर से आपके इतिहास के बारे में, जर्नी के बारे में जानना चाहूँगा, आपने कैसे शुरुआत किया, इसके पहले क्या करते थे, ये सब थोड़ा सा बताएंगे सबसे पहले।
देखिए, शुरुआत जो हुई है ये नवंबर 2020 से हुई है, तब से हम कर रहे हैं फार्म।
जी। जी।
और इसके पहले भी हम मतलब पशुओं में थोड़ा सा प्रेम था, लगाव था, जानकारी भी थी, पहले भी कुछ कर रहे थे, लेकिन उसके बाद फिर हम चले गए नौकरी वोकरी में, तो बहुत सारे क्षेत्र में नौकरी भी किए हैं, बैंकिंग में काम किए हैं हम, और रिटेल में, सेल्स में, सब में काम कर चुके हैं।
जी। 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 हम्म, हम्म, हम्म। जी। जी, जी।
उसके बाद से ये काम कर रहे हैं।
जी।
तो जब से ये काम कर रहे हैं बहुत बढ़िया रिस्पांस है।
अच्छा, अच्छा।
और सबसे अच्छा तो ये कहेंगे कि आनंद बहुत आ रहा है, बहुत आनंद आ रहा है, तब से हम प्रसन्न हैं एकदम और स्वच्छंद जीवन जी रहे हैं, तो ये बड़ी अच्छी बात है।
अच्छा। अच्छा अच्छा। जी। सर आनंद उसी समय आता है जब किसी बिजनेस में मुनाफा होता है।
बिल्कुल बिल्कुल, तो मुनाफा हो रहा है, मुनाफा।
तो जी, तो हम सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे कितनी पशु से शुरुआत किए थे आप?
शुरुआत सर मात्र दो पशु से किए थे और जिसमें एक जर्सी थी, एक साहीवाल, बस यहीं से अपना शुरुआत हुआ था और वो घर की गायें थीं, वहीं से शुरुआत करके 2020 नवंबर से, और तब से फिर कार्यक्रम आगे चलता ही चला गया।
जी। जी जी। अच्छा अच्छा। हाँ हाँ।
आप लोगों की दुआ से, भगवान की दुआ से, बड़ों के आशीर्वाद से तो करते आ रहे हैं।
अच्छा अच्छा। हम्म हम्म।
और आज की स्थिति है कि अट्ठारह जानवर छोटे बड़े मिला करके अपने पास हैं।
अच्छा। तो मतलब तीन साल में दो पशु से अठारह पशु पे आ गए।
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
तो क्या आपने उसमें ब्रीडिंग किया या खरीदारी की, क्या किया सर बताइए?
देखिए, ब्रीडिंग पे बहुत फोकस नहीं था। हाँ ये है कि जो बच्चे आए हैं उन पे अच्छे बच्चे आए हैं, उन पे ध्यान दिया गया है, कार्य हुआ है।
जी। जी।
लेकिन ये है कि टोटल ब्रीडिंग पे काम करें तो अभी तक हम टोटल ब्रीडिंग पे नहीं गए हैं और टोटल ब्रीडिंग पे जाना भी नहीं चाहिए जब आप शुरुआत कर रहे हों।
हम्म हम्म। इसके पीछे कारण बताइए। जी जी, इसके पीछे कारण आप बताएंगे सर।
इसके पीछे का कारण यह है, आप शुरुआत में ही ब्रीडिंग पे चले जाएंगे, सारा पैसा ब्रीड में लगना शुरू हो जाएगा, आपका दूध का पैसा आएगा नहीं, और जब पैसा नहीं आएगा तो काम करने में आनंद नहीं आएगा।
जी। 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 जी।
फिर आपको ये लगने लगेगा कि कहीं ना कहीं Dairy farm फेल हो रहा है और ये घाटे का सौदा है, ऐसा सोच के आप बंद कर देंगे।
जी। जी जी। हम्म हम्म।
कुछ लोग हैं जिनको हम जानते भी हैं, वो फेल हुए हैं और बंद करके आज बैठ गए हैं।
अच्छा अच्छा।
तो ऐसा नहीं करना चाहिए। ब्रीडिंग पे भी आप काम करिए, अच्छी बात है, लेकिन धीरे धीरे जब आप एक अच्छी जगह पे जा करके स्टेबल कर रहे हो तब, ऐसे नहीं कि शुरुआत से ही हम ब्रीडिंग पे काम करेंगे तो ये सब कोई मतलब हमारे समझ के बाहर है ये बात।
जी। जी जी। लोग यही गलती करते हैं सर कि शुरुआत में सोचते हैं कि हम लंबी छलांग लगा लें।
नहीं नहीं, इतनी बड़ी छलांग मत लगाइए और ना ही किसी को मतलब गुमराह करिए।
जी जी।
कुछ लोग गुमराह भी कर रहे हैं, उससे कोई मतलब नहीं खैर अपने को।
जी जी। जी, उससे कोई दिक्कत नहीं है गुमराह करने का।
नहीं नहीं, कुछ कुछ नहीं।
बहुत सारे लोग तो वीडियो देखते हैं, अपनी इच्छा के ऊपर है।
जी जी जी।
आ, तो जानना चाहेंगे जैसे स्टार्टिंग में दो पशु कितना इन्वेस्टमेंट किए थे सर?
इन्वेस्ट आपको बता दें हम कुछ नहीं किए थे, जीरो, क्योंकि बता तो रहे हैं घर की दोनों गायें थी, वहीं से शुरुआत कर दिए थे, बस बस बस।
जीरो। अच्छा। हाँ हाँ, बस मैन पावर लगा था।
और अपना ही अपना ही काम भी कर रहे हैं, आज भी लेबर नहीं है, लेबर आज भी नहीं है, अट्ठारह जानवर होने के बाद भी।
अच्छा। अच्छा अच्छा।
अच्छा, इसके बाद दो पशु से जब हम शुरुआत किए थे, दूध हमारे पास दस लीटर था, हम उसमें दस लीटर दूध बेच रहे थे।
अच्छा। जी जी।
आज की स्थिति यह है कि हम 150 से 155 लीटर दूध दे रहे हैं।
जी, पंद्रह गुना मतलब आपका डेवलपमेंट हुआ।
हाँ हाँ, लगभग पंद्रह गुना हम बढ़े हैं दूध में और लगभग नौ गुना बढ़े हैं जानवर में।
जी जी। जानवरों में। तो ये जी जी।
जबकि शुरुआत आपको बता दें कहाँ से हुई थी, पहली गाय ने जब बच्चा दिया था, बच्चा पैदा होते मर गया था, यहाँ से तो हम शुरुआत किए हैं।
जी जी। अच्छा। जी जी।
लेकिन बस यही है कि पीछे कदम कभी किए नहीं। अच्छा, एक चीज़ और बताना चाहेंगे, चाहे जितना कुछ हुआ हो, फार्म कभी घाटे में नहीं चला है, कभी भी नहीं चला है इस तीन साल में।
हम्म हम्म। जी जी। अच्छा, कभी भी घाटे में नहीं गया। जी।
तीन साल का अभी समय पूरा हो चुका है, लेकिन इस तीन साल में कभी हमने ये अनुभव नहीं किया कि हम घाटे में हैं।
हाँ हाँ हाँ। जी।
हर समय हम प्रॉफिट में रहे हैं।
अच्छा अच्छा।
बस ये हुआ है कभी कम प्रॉफिट है, कभी बहुत ज़्यादा प्रॉफिट है, मतलब कभी तीस परसेंट तो कभी हम सत्तर भी टच कर दिए हैं।
अच्छा अच्छा। हाँ हाँ। अच्छा, सत्तर भी टच किए हुए।
हाँ, टच किए हैं।
अच्छा, तो जैसे शुरुआती दौर में आपने जब शुरुआत की तो क्या परेशानी झेलना पड़ा था या इसका अनुभव आपको कहाँ से मिला, थोड़ा ये सब बताएँगे सर।
देखिए, अनुभव तो आपको बताएँ, घर में हमेशा जानवर थे, रुचि हमेशा से थी, तो लगाव हमेशा से था, चाहते भी थे कि Dairy farm करें, लेकिन फिर भी नौकरी की तरफ रुझान हुआ, नौकरी वोकरी किए।
जी। अच्छा। जी। हम्म, हम्म। जी।
लेकिन जब से ये कोरोना काल में हम घर आए वापस, तो तब से फिर जब शुरू किए हैं तब से फिर ख़त्म नहीं हुआ, तब से हम लगातार लगे हुए हैं और तब से काम चल रहा है।
हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा, अच्छा। हाँ, हाँ। जी। अच्छा।
अच्छा, फिर उसके बाद हम बताना चाहेंगे कि जानवर हमेशा हम बढ़ाते गए हैं।
अच्छा, अच्छा।
अच्छा, बढ़ने का एक और चीज़ बता दें आपको, पहले वीडियो में भी हम बता चुके हैं, टीन टप्पर पे ध्यान नहीं देना चाहिए, सेट वेट के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए अगर कोई शुरुआत कर रहा है, ठीक है।
जी। जी, जी। हम्म, हम्म, हम्म।
आज भी हम बहुत ज़्यादा काम नहीं किए हैं टीन उन पे, सेट पे कुछ नहीं किए हैं, बस बस बस।
जी, बिल्कुल, बिल्कुल। उसी तरीके का है, बस यहाँ एक हमने देखा सेट लगा हुआ है और बाकी ये बिल्डिंग।
अभी अभी आप यहाँ एक बार दिखा दीजिए, कुछ जानवर यहाँ भी रहते हैं, वहाँ भी रहते हैं, इसको फर्श कराना था, ठीक है, लेकिन हमने फर्श नहीं कराया, इसको रोक के हम जैसे ही बजट बना कि हाँ फर्श करवा लें, उस समय ये गाय खरीद के लाए।
जी, जी। जी, जी। हाँ, हाँ। जी। जी। जी, जी। अच्छा, अच्छा।
उसके बाद जब फिर बजट बना हमारा, फिर दो गाय खरीद के लाए, फिर बजट जब बन गया तो फिर दो गाय खरीद के लाए, ये जो दोनों बंधी हैं।
जी, जी। अच्छा, अच्छा। जी। अच्छा, अच्छा।
उसके बाद फिर बजट बना कि अब फर्श हो जाएगा, अब ये टीन वन का काम हो जाएगा, लेकिन फिर एक भैंस मिल गई, भैंस खरीद लाई।
हम्म, हम्म। अच्छा, अच्छा। अच्छा।
कुल मिलाकर के फोकस सिर्फ जानवर पे, दूध पे है, टीन टप्पर से कुछ होना नहीं है, ना हम ध्यान देते हैं और आगे देंगे भी नहीं इतना जल्दी।
अच्छा, अच्छा। जी। बस जगह एक रहना चाहिए, सही जगह होना चाहिए।
बस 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 बस, वो रह लें बस।
जी हाँ, रहने के लिए सही जगह होना चाहिए।
अब देख लीजिए बांस वांस लगा के काम चला लिए हैं भाई, सस्ते में काम कर लो।
जी बिल्कुल, बिल्कुल, यही चीज़ होना भी चाहिए।
अब हम इसमें बड़ा दिखावा में पड़ जाएं, अच्छा खासा सेट बना लें, पैसा लगा दें, तो निकलना भी तो चाहिए।
जी, जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
अगर हम लोन भी करवाएंगे तो वो भी बारह चौदह परसेंट पे देगा, और हमें यहाँ कितना प्रॉफिट हो रहा है, कभी कभी तीस परसेंट पे आ जाते हैं, तो प्रॉफिट तीस परसेंट है, हमें घर भी चलाना है, इनको भी आगे बढ़ाना है।
हाँ, हाँ, बिल्कुल। जी, जी।
भाई अगर तीन साल में हम नौ गुना बढ़े हैं जानवर में और पंद्रह गुना बढ़े हैं दूध में, तो ऐसे ही तो बढ़े हैं। अगर हम तीन टप्पर में गए होते आज वहीं के वहीं रह जाते।
जी बिल्कुल, बिल्कुल।
तो इसलिए यही कहना चाहेंगे कि जिसको करना है भैया मेहनत करो, और सबसे पहली चीज़ है बिना ट्रेनिंग के काम मत करो।
हम्म, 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 हम्म। आपने ट्रेनिंग लिया था?
हाँ, एन डी आर आई से, एन डी आर आई से।
एनडीआरआई से लिया था। तो पहला वीडियो हमने किया था सर, उसमें बहुत लोगों का कमेंट था कि एनडीआरआई से कैसे ट्रेनिंग लेते हैं। तो
एनडीआरआई से ट्रेनिंग लेने के लिए देखिए दो चीज़ें हैं।
हाँ, हाँ।
आप अगर एनडीआरआई भी नहीं जा सकते हैं, आप अपने ज़िले के कृषि विज्ञान केंद्र से संपर्क करिए, वहां आप उनको बता दीजिए कि हम इच्छुक हैं ट्रेनिंग के लिए।
जी। अच्छा। हम्म।
जब उनके यहाँ ऑर्गेनाइज कराया जाएगा, आपको वो सूचित करेंगे मैसेज पे, फ़ोन पे, कैसे भी आपको सूचित कर देंगे।
जी। हाँ, हाँ। हाँ।
आप वहाँ जाकर के सात दिन पंद्रह दिन की ट्रेनिंग ले सकते हैं कृषि विज्ञान केंद्र से।
अच्छा, अच्छा।
अगर आपको एनडीआरआई से लेना है तो एनडीआरआई आज सब कुछ गूगल पे आपको मिल जाएगा, तो आप उनका नंबर निकालिए, मेल आईडी निकालिए, जैसे भी आपको करना है उनको सूचित कर दीजिए।
जी। संभव है वहाँ। जी, जी।
तो उनके यहाँ जब होगा तो वो आपको बताएंगे फ़ोन करके या मेल करेंगे, व्हाट्सएप करेंगे, वहाँ भी आप जा कर के ले सकते हैं।
अच्छा, अच्छा। जी, जी।
उनके इक्कीस दिन का, एक महीने का, डेढ़ महीने की, जैसा आपको मतलब उचित लगे।
जी, जी। उचित लगे उसे। जी, जी।
आप कर सकते हैं ट्रेनिंग।
अब हम जानना चाहेंगे जैसे आपके पास शुरुआत में आप कितने लीटर वाली पशु लेकर के आए थे?
शुरुआत में जो पहला जानवर हम खरीद के लाए हैं उसकी उत्पादन क्षमता थी लगभग चौदह पंद्रह लीटर की, बस बस पर डे की।
चौदह पंद्रह पर डे की। अच्छा अच्छा।
और जो दोनों जानवर हमारे घर के थे उसमें से एक का था लगभग दस से बारह लीटर और एक का थे बारह से चौदह लीटर।
हम्म, हाँ हाँ। जी।
तो यहाँ से शुरुआत हुआ था।
और अभी कितने लीटर वाली कितने कितने लीटर वाली पशु रखे हुए सर?
अभी हमारे पास हाईएस्ट जो मिलकर है वो तीस तीस लीटर की दो गायें हैं।
तीस तीस लीटर की अच्छा।
ये एक ये है तीस लीटर की, ये तीस लीटर कर रही है।
अच्छा अच्छा। खरीदारी किए हैं।
हाँ इसको हम खरीद के लाए हैं, इसको खरीद के लाए हैं।
जी जी। हाँ हाँ।
ये गाय है, इसको खरीद के लाए हैं, ये करती है बीस से बाईस लीटर।
अच्छा अच्छा।
इसके बगल जो देख रहे हैं जर्सी, ये भी लगभग करती है इस समय चौदह से पंद्रह लीटर के आसपास।
जी। अच्छा अच्छा।
वो जो है वो सोलह सत्रह लीटर करती है, छोटी बहुत है, ये सोलह सत्रह लीटर कर रही है।
छोटी वाली। जी जी।
इसके दूध का जो रेट आता है आप समझ लीजिए देखो पचास के आसपास का है, पचास रुपये प्रति लीटर के हिसाब से इसका रेट लग रहा है।
जी। अच्छा अच्छा।
तो इसलिए ये गाय तो हमारे लिए अट्ठारह बीस लीटर के बराबर जा रही है, क्योंकि ये पंद्रह सोलह लीटर अगर कर रही है सत्रह लीटर और पचास का रेट लग रहा है, तो इसलिए।
हम्म हम्म, जी बिल्कुल बिल्कुल जारी है। हम्म हम्म हम्म। तो ऐसा सर कहा जाता है कि जो क्रॉस में गाय होती है वो सीमन लेने के बाद जो होता है अ, कुछ घट जाती है उसका दूध घटने लगता है तो ऐसा होता है आपके साथ में?
हम्म हम्म। ऐसा सिर्फ हमारे यहाँ साहिवाल में हुआ था।
अच्छा सिर्फ साहिवाल में।
साहिवाल में हाँ, हम उसको दो बार हम उसको रखे थे, फर्स्ट लैक्टेशन सेकंड लैक्टेशन दोनों दोनों में ये अनुभव हमने किया था कि चार महीना तीन महीना जैसे ही हुआ गाय आ जाती हो लगभग आठ आठ लीटर पे, सात लीटर पे।
अच्छा। हम्म, जी। हाँ हाँ। जी। हाँ हाँ। अच्छा।
शुरुआत में तो करती थी बढ़िया दूध, लेकिन इनमें ऐसा नहीं है।
हाँ हाँ हाँ।
अब ये गाय आप देख लीजिए, ये बच्चा जब किया था इसने ये लगभग छब्बीस लीटर के आसपास थी, और जैसे ही मौसम ठंडा हुआ ये अब तीस के आसपास चल रही है।
अच्छा। जी जी। हम्म हम्म। अच्छा अच्छा।
तो ये, और ये गाय है, ये तो अभी मतलब ड्राई होने वाली है, इसका उत्पादन क्षमता लगभग छब्बीस से सत्ताईस लीटर के आसपास रहता है।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा।
तो ये भी बहुत बढ़िया दूध करती है।
जी जी।
अभी ड्राई होने वाली है, लगभग बारह बारह के जी के आसपास चल रहा है दिन का।
अच्छा अच्छा।
ये है, ये तीस लीटर कर रही है, ये बहुत बढ़िया करती है।
अच्छा अच्छा।
ये आप समझ लीजिए ड्राई करते करते लगभग अट्ठारह के जी के आसपास होती है ये, ड्राई करते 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 ये इसका दूध नहीं घटता है कभी, ये नहीं नहीं इसका नहीं घटता, और उसका भी।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा अच्छा। करते करते। अच्छा। अच्छा घटता ही नहीं है।
ये दो गायें हैं जो लास्ट तक चलती हैं, दूध घटता नहीं इनका।
अच्छा। अच्छा अच्छा। तो जी जी।
और ये ये जब आप आए थे ना तो ये बछिया थी उस समय, ये छोटी थी, तो ये पहली बार अभी बच्चा दिया इसने, और इसका दूध लगभग हाईएस्ट जो गया है बीस के आसपास गया है, और इस समय भी ये लगभग सोलह से सत्रह लीटर के आसपास चल रही है, और अट्ठारह लीटर के आसपास इसका चल रहा है इस समय, ये वाली का।
हाँ छोटी थी ये तो छोटी थी। जी। हम्म हम्म हम्म। अच्छा अच्छा। हाँ हाँ हाँ। जी। अच्छा अच्छा। जी जी।
और ये बहुत छोटी बच्ची है, अभी इसने दांत नहीं तोड़ा है।
हाँ हाँ। जी।
अब इसका ज़रा हम बता दें आपको, नौ महीने की थी जब इसने सीमेन लिया था, और उसके बाद ये उन्नीसवें महीने में इसने बच्चा दे दिया।
जी। अच्छा अच्छा।
ये बछड़ी अभी भी दांत नहीं तोड़ा है, सेकेंड लैक्टेशन में छठा महीना चल रहा है, सेकेंड लैक्टेशन में दांत नहीं तोड़ा इसने अभी, सेकेंड में है, सेकेंड लैक्टेशन का छठा महीना चल रहा है, दांत नहीं तोड़ा है, प्रेग्नेंट है ये और अभी दूध कर रही है।
अच्छा। जी। अच्छा सेकंड में है। अच्छा। जी जी।
इस समय का इसका दूध लगभग बारह तेरह के आसपास चल रहा है।
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा। तो अब जैसे कोई बंदा अगर Dairy farm की शुरुआत करता है तो परेशानी के बारे में जानना बहुत जरूरी है। ये बहुत सारे लोग नहीं बताते हैं, सिर्फ वो अपने कार्य को दिखाते हैं कि हमने क्या किया ये दिखाते हैं, लेकिन ये नहीं दिखाते कि वो किस परेशानी से जूझ करके उस ऊंचाई तक पहुंचे हैं।
देखिए
तो वो परेशानी आप बताइए सर।
देखिए जब फार्म आप करेंगे सबसे पहली समस्या आपके साथ आएगी, अगर जानकारी नहीं है तो क्या फीडिंग करना है।
जी। जी।
जब आप सही फ़ीड नहीं करेंगे तो जानवर सही दूध नहीं देगा।
जी। हम्म हम्म। अच्छा।
तो सही फीडिंग सबसे ज़्यादा ज़रूरी है।
इसका सॉल्यूशन बता दीजिए अभी ही।
इसका अच्छा सोल्यूशन अब देखिए हम मान के चलिए एक संतुलित पशु आहार दीजिए।
फ़ीड पर। जी।
संतुलित पशु आहार में ये है, एक भाग, बड़ा मोटा मोटा रूल बता दे रहे हैं, आप कहाँ से खरीदें वो हम नहीं बता पाएँगे।
हम्म हम्म। जी। जी जी।
बड़ा मोटा रूल ये है, एक भाग आपका अनाज होना चाहिए, एक भाग खल होना चाहिए, एक भाग आपका चोकर होना चाहिए।
हम्म। जी। जी। अच्छा।
ठीक है, अब इसमें आप लगभग डेढ़ से दो परसेंट मिनरल मिला लीजिए, एक परसेंट नमक मिला लीजिए, एक परसेंट टॉक्सिन बाइंडर मिला लीजिए और इसमें लगभग एक से डेढ़ परसेंट बाईपास फैट दीजिए।
हाँ हाँ। जी। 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 अच्छा।
लाइव ईस्ट अगर गर्मी है तब दीजिए।
हाँ हाँ हाँ।
ठीक है, ठंडी जैसे ही आती है गुड़ थोड़ा सा देना शुरू कर दीजिए लगभग 200-250 ग्राम के आसपास, ये कर लीजिए।
अच्छा अच्छा।
तो ये तो हुआ अच्छा।
अच्छा।
दूसरा ये है कि अगर आपको बहुत बढ़िया कोई फ़ीड मिल रहा है तो आप उसको खिलाइए, क्योंकि आप सामान्य फ़ीड बनाने में बड़ी मेहनत है।
हम्म हम्म। जी। जी बिल्कुल बिल्कुल।
एक खल से काम नहीं होगा, एक भाग जो खल बताएँ उसमें कम से कम तीन से चार खल होनी चाहिए, तब तो अच्छा उत्पादन है।
हाँ हाँ। जी बिनौले का कॉटन सीड ये सब बहुत सारा चाहिए जो कि होना चाहिए।
जी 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 जी, तब जाके हो पाएगा।
हाँ हाँ।
अच्छा, जब आप सही फ़ीड करेंगे तब तो आप आगे के लिए सोचिए कि बच्चा पैदा होगा, नहीं तो गाय लगातार रिपीट करेगी, सबसे बड़ा समस्या है।
जी। हम्म हम्म।
अच्छा, एचएफ में, एचएफ में तो आप ये समझ लिया अच्छी फीडिंग के बाद भी आपकी गाय दो तीन बार रिपीट कर सकती है, ऐसा नहीं करेगी ही लेकिन कर सकती है।
Dairy farming का। हम्म अच्छा अच्छा। जी।
अच्छा, दो तीन बार कर रही है तो उसको रिपीटर आप मत मानिए।
अच्छा दो तीन बार में रिपीटर नहीं माना जाए।
हाँ, एचएफ में, हाँ, अगर दो तीन कर रही है तो एचएफ करेगी, क्योंकि उसके पास क्वालिटी है और उतना आप फ़ीड नहीं दे पा रहे हैं, विटामिन डेफिशिएंसी हो रही है, बहुत सारी चीज़ें हैं।
हम्म जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। कहीं ना कहीं अपनी ही कमी होती है।
हाँ, लेकिन यह है कि आप अगर अच्छी फीडिंग कर रहे हैं, जब से हम अच्छा फ़ीड खिला रहे हैं, हमारी सारी गायें एक से दो बार में सब कंसीव कर रही हैं।
जी। हाँ हाँ। अच्छा। अच्छा अच्छा।
इसके पहले हमने भी झेला था, एक गाय है उधर बंधी है, अभी दिखाएँगे आपको, तो उसको हम लगभग मान के चलिए बारह चौदह सीमेन लगवाए हैं, तब जाके उसने कंसीव किया है।
जी जी। अच्छा। अच्छा अच्छा। तो अब दूसरी समस्या क्या आती है?
तो
जैसे फीडिंग का एक समस्या आपने बताया, दूसरा समस्या क्या होता है सर?
हम्म हम्म। दूसरी समस्या आपको सेलिंग में है।
सेलिंग में, दूध का सेलिंग में।
हाँ, अच्छा, आप ये देखिए कि अच्छे से सेल अगर हो रहा है दूध तब तो अच्छा है, नहीं अगर आप जैसे दुकान उकान के भरोसे चल रहे हैं तो ज़्यादा दिन चल नहीं पाएँगे, कुछ दिन आप देंगे फिर समय से पैसा नहीं मिलेगा।
तब तो मज़े मज़े हैं। जी। औने पौने दाम में। हाँ हाँ। जी। हम्म हम्म।
तो इस समस्या से ए, मतलब निजात पाने के लिए ये हम आपको ये बताएँगे कि अगर आपके आसपास कोई अच्छी खासी डेयरी है जो सही रेट दे रही है तो आप डेयरी पे निर्भर हो जाइए।
जी। हम्म हम्म। जी। अच्छा अच्छा।
जब तक आपका सही रिटेल नहीं हो रहा है आप डेयरी पे दीजिए, अच्छा पैसा आपको मिलेगा, समय से मिलेगा, आप तभी डेयरी चला पाएंगे।
हम्म हम्म। जी जी। हाँ हाँ हाँ।
होटल वोटल पे दे के आप सोच रहे हैं हम चला लेंगे तो बहुत मुश्किल है।
इस बीच में जानना चाहेंगे, जैसे आपका कितनी मिल्किंग में है गाय?
इस समय हमारी नौ है मिल्किंग में और एक भैंस है।
नौ नौ में डेढ़ सौ लीटर निकल रहा है। अच्छा एक भैंस, तो इतना में आपको डेढ़ सौ लीटर निकल रहा है।
हाँ हाँ, 150 से 155 लीटर इसमें निकल रहा है, निकल रहा है।
अच्छा निकल रहा है। तो आपका किस रेट से जा रहा है सर?
हमारा अभी डेयरी में ही दे रहे हैं और डेयरी में जो सबका एवरेज मिला के जा रहा है पैंतालीस छियालीस, पैंतालीस छियालीस का रेट लग रहा है।
अच्छा एवरेज मतलब कुछ अ, तो ताज़ी है, कुछ आपको पुरानी हो गई है, तो इस तरीके से एवरेज।
हाँ हाँ, ऐसा है। जैसे भैंस भी है, कुछ गायें हैं जिनका पचास से बावन के आसपास का रेट लग रहा है।
जी। क्रॉस में है इसीलिए, क्योंकि क्रॉस का तो फैट इसमें थोड़ा ज़्यादा आता है।
हाँ, तो उनका जी जी, इसका भी आ रहा है क्योंकि ये लगभग डेढ़ साल हो गया है बच्चा देके, तो इसका भी अभी पचास से बावन के आसपास का रेट लग रहा है।
अच्छा जी। अच्छा अच्छा। तो इसका अभी कितना, अभी प्रेजेंट टाइम में कितना दूध है सर?
लगभग बारह से चौदह लीटर के आसपास, बारह हाँ चल रही है, इतना ये भी कर रही है।
बारह से चौदह लीटर। अच्छा अच्छा। हम्म।
तो अब उसके बाद फिर और कोई समस्याएँ आती है क्या?
इसके इसके बाद समस्या देखिए, फीडिंग, ब्रीडिंग और मैनेजमेंट सब।
अच्छा, अच्छा।
अच्छा, हम कहेंगे सबसे पहले हमें भी सिखाया गया था एनडीआरआई में फ़ीड, ब्रीड और मैनेजमेंट, लेकिन अब हमारा अनुभव कहता है कि पहले मैनेजमेंट,
जी, जी। जी। हाँ, हाँ। बाद में फ़ीड ब ब्रीड।
उसके बाद फिर फीड, और सबसे लास्ट में ले जाइए ब्रीड।
ब्रीड, क्योंकि आदमी पैसे से अगर टूट जाएगा तो फिर ब्रीडिंग क्या कर पाएगा ब्रीडिंग?
पहला काम मैनेजमेंट, आप कितना अच्छा मैनेज कर रहे हैं।
जी।
अब आपको हम बता दें कि अभी तक एक भी लेबर नहीं है, अट्ठारह जानवर हैं, डेढ़ सौ लीटर दूध है, बिना लेबर के काम चल रहा है।
हाँ, हाँ, बिल्कुल। हुँ, हुँ। जी, जी।
तो अब इसको हमारी मेहनत कह लीजिए या मैनेजमेंट कह लीजिए, इसके साथ साथ फीड भी हमारा जा रहा है, कलेक्शन सेंटर भी चल रहा है, तो सबको मैनेज करना है और मैनेज कर रहे हैं।
जी, जी। हुँ, हुँ, हुँ। जी। अच्छा, अच्छा। जी।
तो मैनेज आप कितना अच्छा करते हैं वही आप पर निर्भर करता है। दूसरा है पेशेंस, पेशेंस जरूर रखिए।
अच्छा।
आप ये मत सोचिए कि आज हमने शुरू किया कल से ही इनकम होना शुरू हो जाए, पहले साल से राजा बन जाए, ऐसा होगा नहीं ना, ऐसा नहीं।
धैर्य। हाँ, हाँ। जी, ऐसा नहीं करना है। 2 महीना अ, 1 साल, 2 साल थोड़ा-सा देखना पड़ेगा।
दो साल क्या है, एक थंब रूल अगर आपको बता दें तो यही बिजनेस नहीं, कोई भी बिजनेस हो तो एक कहा जाता है कि कम से कम एक हज़ार दिन आपको पूरे करने हैं हर बिजनेस में।
हुँ, हुँ।
और अगर आपने एक हज़ार दिन पूरा कर लिया और पूरी लगन और मेहनत से अगर आप काम कर रहे हैं तो आप समझ लीजिए शत प्रतिशत आपको सफल होना है, कोई रोक नहीं पाएगा।
जी। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। अच्छा, मैनेजमेंट में एक और पार्ट आता है सर गैस अ, सॉरी अ, गोबर।
हम्म।
तो गोबर आखिर कहाँ आप डालते हैं?
जी सर, गोबर हम दो जगह भी यूज कर रहे हैं। पहली तो हम अपना पूरे खेत में डाल रहे हैं, आगे का प्लान है ऑर्गेनिक खेती करेंगे, जो भी होगा, चाहे इन्हीं की चारा ही आ रहा है तो उसमें बिना डीएपी बिना यूरिया का चारा हो, ये हो जाएगा।
अच्छा। जी। हुँ, हुँ।
गोबर हमारे पास जितना भी हो रहा है खेत में। दूसरा हम गोबर गैस लगवाए हैं, घर में एक भी सिलेंडर हम यूज नहीं करते हैं, नहीं अभी भी नहीं कर रहे हैं।
अच्छा। अच्छा, अभी भी नहीं करते हैं। अच्छा।
लगभग आप समझ लीजिए एक साल से ज़्यादा होने को है, सिलेंडर भरवाया नहीं गया घर में, और इसी गोबर गैस से हमारा काम चल रहा है।
हुँ। अच्छा, तो तो गोबर गैस का इंस्टॉलेशन कितना खर्चा लगा होगा?
अ, हमें कंपनी से कुछ छूट वूट मिल गया था, तो टोटल आप मान के चलिए बीस हज़ार के आसपास खर्चा लगा था।
20,000 में। अच्छा है, तब तो अच्छा चीज़ है कि आपका गोबर का भी इस्तेमाल हो जा रहा है।
गोबर का अच्छा, गोबर गैस से जो गोबर निकल रहा है उसकी गुणवत्ता और बढ़ जा रही है, वो खेती में चला जा रहा है।
जी। वो आपको खेती में फिर चला जाता है।
अच्छा, कुछ कंपनियां हैं जो उसको तीन से चार रुपए केजी के हिसाब से मांग भी रही हैं, तो आगे चल करके वो भी हम बनाएंगे, अभी तक तो दिए नहीं हैं।
हाँ, हाँ। अच्छा, अच्छा। तो कहीं न कहीं इसमें सरकार का भी तो हाथ है, तभी तो कंपनियाँ ले रही हैं।
जी जी जी, बिल्कुल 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 सपोर्ट मिल रहा है,
तभी तो ये तो एक सपोर्ट आपको मिल रहा है। सरकार को कहीं न कहीं सपोर्ट किसानों को देना चाहिए।
बिल्कुल देना चाहिए।
हाँ।
और जब देखिए ये क्या होता है ना, इसी को कहते हैं कि मतलब, अ, अ, मतलब, अ, आप खेती और पशुपालन दोनों एक साथ कर सकते हैं।
हुँ। जी।
खेती और पशुपालन एक दूसरे का पूरक है।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो जब हमारे पास अच्छा गोबर होगा, अच्छा हम, हमारी अच्छी खेती होगी, चाहे वो हरा चारा हम लगा रहे हो चाहे अनाज लगा रहे हैं, तो ये अच्छा हो जाएगा।
जी। हुँ, हुँ। जी, जी।
और जब अच्छा चारा वहां से आएगा तो अच्छा दूध निकल के जाएगा, तो ये बहुत बड़ी बात है।
हुँ, हुँ। तो इस शेड का तो लंबाई-चौड़ाई पहले से अ, हमारे दर्शक जानते होंगे।
सर शेड की लंबाई चौड़ाई आपको बता दें पैंतालीस फीट लंबा है, बारह फीट की चौड़ाई है, और उतना ही लगभग इधर भी हो गया है, ऐसे ये भी काम चल रहा है, बहुत ज़्यादा सेट पे ध्यान नहीं दे रहे हैं।
जी। हाँ, हाँ। जी, जी। जी जी।
हो सकता है कि अब यही मार्च अप्रैल तक, मतलब होली के आसपास फिर से कुछ बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि अब जानवरों की संख्या बढ़ रही है।
हम्म हम्म। अच्छा। जी जी।
अच्छा, अब इसमें से बच्चे आएंगे, बच्चे भी बड़े हो जाएंगे, तो मान के चलिए लगभग तीस से पैंतीस जानवर हो जाएंगे, तो इसलिए बढ़ाना पड़ेगा।
हम्म हम्म। जी। अच्छा अच्छा। मतलब धीरे धीरे विकास कर रहे हैं। खरगोश और कुछ कछुआ में आप कछुआ वाला चाल चल रहे हैं और वही और वही जीत हो का ये होता खरगोश तो बीच में फिर हार जाता है जाके।
कर रहे हैं। नहीं, बिल्कुल कछुए वाला चलना है। हाँ, खरगोश नहीं बनना है। नहीं नहीं, देखिए आपको एक चीज़ और बता दें, पैसों से काम नहीं होना है।
जी जी।
कुछ लोगों को लगता है कि हम बहुत पैसा है तो हम डेयरी कर लेंगे, तो ऐसा नहीं है कि आप आएंगे लगा एक बार में ही एक करोड़ लगाएंगे और हमें बीट करके चले जाएंगे, ऐसा नहीं है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म। जी।
इसमें बहुत समय लगेगा, मेहनत लगेगी और, और अनुभव लगेगा।
मेहनत ज़रूरी है। जी। अनुभव। जी।
अच्छा, एक लास्ट में ये बता दें आपको कि ज़रूरी नहीं है कि आप कामयाब हो जाइए, हमारे हिसाब से आप काबिल रहिए बस।
हम्म हम्म हम्म।
आप अगर काबिल हैं कहीं भी कामयाब हो जाएंगे, और ये हमने करके दिखाया है।
जी बिल्कुल। हम्म हम्म।
यही नहीं, हम जहाँ रहे होंगे वहाँ हम पैसा कमाए हैं, चाहे जहाँ रहे होंगे।
हम्म हम्म हम्म। तो कुल मिलाकर के निचोड़ देखा जाए तो शत प्रतिशत आप अपनी डेयरी से संतुष्ट है और
शत प्रतिशत संतुष्ट हैं, बहुत प्रसन्न हैं डेयरी करके, जब से डेयरी कर रहे हैं।
जी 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 जी। चलिए सर, काफ़ी अच्छी आपने जानकारी दी हमारे पशुपालक भाइयों के लिए, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद सर।
बहुत बहुत धन्यवाद प्रिंस जी।